I am going to discuss about the Euclid's division algorithm. आप देख रहे होंगे Euclid's division algorithm जो 10th क्लास में जो पहला टॉपिक है हमारा मैथमेटिक्स में, वो ये है। कुछ स्टूडेंट की क्वेरी आ रही थी कि इसके ये कैसे होता है, क्या होता है करके, तो इसकी डेफिनेशन भी मैंने यहाँ पर, अ, लिखी है और इसके बारे में डिटेल में बताऊंगा। यूक्लिड की जो, अ, डिवीजन एल्गोरिथम है वो ये बताती है कि if a and b be any two positive integers then there exist other two unique integers q and r such that a is equal to bq plus r, where r should always be greater than equal to 0 or less than b. But what does it mean? ये तो बुक में भी मिल जाएगा आपको इसकी डेफिनेशन ऐसी। तो ये बोलता क्या है? वो ये बोलता है कि कोई दो अगर हमारे पास पॉजिटिव इंटीजर हैं और उन पॉजिटिव इंटीजर्स में छोटे वाले इंटीजर से हम अगर बड़े वाले इंटीजर को डिवाइड करते हैं तो हमारे पास दो और यूनिक इंटीजर आएंगे जो यूनिक होंगे। दो इंटीजर और आएंगे पॉजिटिव इंटीजर जो यूनिक होंगे, जिनमें से एक को हम बोलेंगे कोशिएंट और एक को बोलेंगे रिमाइंडर। नाउ एक एग्जाम्पल लेके मैं चल रहा हूँ यहाँ पे। इस एग्जाम्पल में आप देखिए कि मैंने 13 को 3 से डिवाइड किया हुआ है। 13 को अगर हम 3 से डिवाइड करते हैं तो 4 टाइम्स ये डिवाइड होता है, 12 आया, रिमाइंडर 1 आ गया हमारा। तो यहाँ पर जो ए होगा, ए मीन्स जो डिविडेंड होगा दैट इज 13, बी जिससे हम डिवाइड कर रहे हैं उसको दैट इज 3, 4 टाइम्स डिवाइड हुआ तो क्यू इक्वल टू हो गया 4 and remainder is r equal to 1। दोबारा मैं अगर आपको ऊपर लेके जाऊं, जो रिमाइंडर होगा ना वो 0 भी हो सकता है, it can be equal to 0, क्योंकि अगर पूरी पूरी बार डिवाइड हो गया तो रिमाइंडर 0 आएगा और वो 0 से बड़ा भी हो सकता है। लेकिन कंडीशन ये है कि आप देख पा रहे होंगे, कंडीशन ये होगी कि जो रिमाइंडर होगा it must be less than divisor. अगर ये डिवाइजर जो हमारा ये 3 है, इस डिवाइजर के बराबर रिमाइंडर आएगा तो फिर एक बार और डिवाइड हो जाएगा, है ना, तो उसके बराबर तो वो आ नहीं सकता, उससे छोटा ही आएगा। तो इस केस में रिमाइंडर जो हो सकता है वो 0 हो सकता है, 1 या 2 हो सकता था। अगर 3 आता इन केस तो 3 आने पर क्या होता, एक बार और डिवाइड हो जाता ना। तो इट मीन्स क्या हुआ कि रिमाइंडर जो है, फिर यहाँ ऊपर आइए आप, रिमाइंडर आर ऑलवेज क्या होगा, या तो 0 के बराबर होगा या 0 से बड़ा होगा और बी से लेकिन छोटा होगा, बी मीन्स डिवाइजर। तो ये यूक्लिड की डिवीजन एल्गोरिथम है कि अगर दो नंबर है हमारे पास और उन दो नंबर्स को हम डिवाइड कर रहे हैं ए और बी को, a means dividend, b means divisor और Q means quotient, R means remainder. तो हमारे पास दो और आएंगे, एक कोशिएंट आएगा और एक रिमाइंडर आएगा। ये दोनों भी यूनिक होंगे। यूनिक कहने का मतलब है कि अगर हम 13 को 3 से डिवाइड करते हैं तो आज हमने डिवाइड किया, 4 कोशिएंट आया और 1 रिमाइंडर आया, तो ऐसा नहीं हो सकता कि कल हम 13 को 3 से डिवाइड करें और फिर रिमाइंडर और कोशिएंट जो है कुछ और ही आए, ऐसा नहीं होता है। तो इट मीन्स वो यूनिक होंगे, हमेशा यही रहेगा। आई होप कि आपके समझ में आया होगा एंड, uh, आप कंटिन्यू करिए अपनी स्टडी को और मैं सारे टॉपिक्स को, साइंस और मैथ्स, इंग्लिश वगैरह के टॉपिक्स को क्लियर करते रहूँगा बोर्ड स्टूडेंट्स के। Thank you.